ये HEVC option अगर आपका ऑन रहेगा तो आपका वीडियो फाइल साइज आधा हो जाएगा और उसका क्वालिटी भी। अगर आप एक OnePlus smartphone user हो तो ये बात आपने कभी न कभी तो जरूर सुने होंगे, OnePlus मस्त कैमरा है ना?
बात तो सही है। <laughs>
जी हाँ, बात तो सही है, क्योंकि OnePlus अपने सभी स्मार्टफोन्स में उनके बजट के हिसाब से बेस्ट कैमरा प्रोवाइड करता है और शायद इसीलिए एंड्रॉइड स्मार्टफोन्स के मार्केट में OnePlus अपने बेस्ट कैमरे के लिए जाने जाते हैं। पर अगर आपके पास एक अच्छा सा OnePlus device होने के बावजूद भी आप अपने स्मार्टफोन से अच्छी क्वालिटी की फोटो और वीडियो कैप्चर नहीं कर पा रहे हो, then may be हमने कुछ गलती करके रखी है अपने camera settings के अंदर, जिनको की फिक्स करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और चिंता की बात नहीं है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा OnePlus smartphone की बेस्ट camera settings, जिसको कि अगर आप मेरी तरीके से सेटअप कर लेंगे तो I am sure आप अपने स्मार्टफोन से बेस्ट पॉसिबल क्वालिटी में फोटो वीडियो कैप्चर कर पाओगे। और कुछ टिप्स भी है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। ऑलराइट, सो ये है OnePlus camera का यूजर इंटरफेस। शुरू करते हैं फोटो क्वालिटी से। अगर आपका फोटो क्वालिटी में गड़बड़ है, अच्छा फोटो क्वालिटी नहीं मिल रहा है, तो सबसे पहला चीज तो आप अपने डिस्प्ले के ऊपर नीचे की तरफ कुछ इस तरीके से स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा एस्पेक्ट रेशियो का। अब होता क्या है कि जो चीज अच्छा दिखता है ना वो क्वालिटी वाइज अच्छा नहीं होता है, और जो चीज अच्छा नहीं दिखता है हो सकता है वो क्वालिटी वाइज बहुत ही अच्छा है। सो ऐसा ही होता है एस्पेक्ट रेशियो के साथ। अगर आप एस्पेक्ट रेशियो को फुल में सेट करके रखते हो तो ये आपके फोन के अंदर तो काफी जबरदस्त दिखता है, फुल स्क्रीन में प्रीव्यू काफी बढ़िया दिखता है, बट यहाँ पर आपका जो फोन है मैक्सिमम रिजोल्यूशन में फोटो कैप्चर नहीं कर पाता है। आपका जो फोन है वो सिर्फ और सिर्फ 4:3 के एस्पेक्ट रेशियो में मैक्सिमम रिजोल्यूशन यानी कि मैक्सिमम क्वालिटी में फोटो कैप्चर करता है। अगर आप फुल या फिर 16:9 में इसको सेट कर देते हो तो वही मैक्सिमम रिजोल्यूशन को क्रॉप करके आपको प्रीव्यू देता है, जिसको कि अगर आप प्रिंट करते हो, कहीं पर अपलोड करते हो या फिर फोटो एडिटर के अंदर डालते हो तो आपका फोटो का जो क्वालिटी है वो आपको कम दिखता है। तो आप अपने एस्पेक्ट रेशियो को 4:3 में सेट कर दीजिए मैक्सिमम रिजोल्यूशन अचीव करने के लिए। फिर आप जो भी फोटोज कैप्चर करेंगे उनको आप प्रिंट करो, कहीं पर अपलोड करो, एडिट करो, आपको बेस्ट पॉसिबल रिजोल्यूशन मिलेगा। एस्पेक्ट रेशियो आपका 4:3 में ही है, बट फिर भी जो फोटोज आप कैप्चर कर रहे हो उनमें शार्पनेस नहीं मिल रहा है, क्लियरिटी नहीं मिल रहा है, then may be हो सकता है आपको ये सेटिंग ऑन करने का जरूरत है। सेटिंग के अंदर आप जाओ, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा शो डर्टी लेंस वार्निंग करके, इसको आप ऑन करो। ये क्या करेगा कि आपके कैमरा लेंस के ऊपर अगर कुछ भी डर्ट रहेगा तो आपको एक वार्निंग दे देगा, उसको क्लीन करने के लिए बोलेगा। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक हैबिट पालिए। क्या करिए कि जब भी आप कोई फोटो कैप्चर कर रहे हो ना, मेक श्योर आपका जो कैमरा लेंस है उसको आप अपने शर्ट या फिर टी शर्ट से कुछ इस तरीके से क्लीन कर दो। सो इससे क्या होगा कि अगर आपके कैमरा लेंस के ऊपर थोड़ा बहुत भी कुछ डर्ट, डस्ट या फिर आपका फिंगरप्रिंट भी रहेगा तो रिमूव हो जाएगा और आपका जो फोटो है उसमें आपको बेस्ट क्लियरिटी मिलेगा। और फोटो का क्वालिटी कुछ और ऑप्शंस की वजह से भी खराब होता है, जैसे कि यहाँ पर ऑप्शन है ब्यूटी करके, जहां पर अगर आपने फोटो के ऊपर फिल्टर अप्लाई करके रखे है फिर फोटो का जो क्वालिटी है, जो क्लियरिटी है वो खराब नहीं होगा। बट अगर आपने फोटो में रिटच यानी कि स्किन रिटचमेंट को अप्लाई करके रखे हैं तो इसके वजह से काफी टाइम आपके फोटो का जो शार्पनेस है वो खराब हो जाता है। तो मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा कि आप स्किन रिटचमेंट को ऑफ कर दो, फिल्टर्स मत अप्लाई करो। अगर आपको स्किन को स्मूथी करना है तो आप एडिट में जाकर कर सकते हो।
फिर अगर आप फोटो कैप्चर कर रहे हो बट फोटो कुछ अजीब सा आ रहा है, कुछ इस तरीके का आ रहा है, then may भी हो सकता है आपने यहाँ पर जो AI option है ना उसको ऑन करके रखे हो। Now AI से होता क्या है कि आपका फोन एक बार में 4-5 फोटो कैप्चर कर लेता है और फिर इसको स्टक करके आपको फाइनल फोटो देता है, जो कि दिखता बहुत ही जबरदस्त है। बट इसमें होता क्या है कि फोटो कैप्चर करते वक्त आपका सब्जेक्ट अगर हिल जाता है या फिर आपका कैमरा हिल जाता है तो आपका फोटो अननेचुरल आता है। दो और टिप्स बताता हूं जो कि मैं पर्सनली फॉलो करता हूं, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप भी फॉलो कीजिएगा। आप सेटिंग के अंदर जाइए, यहाँ पर एक ऑप्शन है वाटर मार्क करके, इसको आप ऑफ कर दो। नाउ अगर आपको शो अप करना है, दिखाना है कि मैंने OnePlus से ये फोटो कैप्चर करी है, फिर तो आप इसको ऑन करके रख सकते हो। बट अगर आप फोटोग्राफी कर रहे हो, एक्चुअल फोटोग्राफी कर रहे हो, then इसको आप ऑफ ही करके रखो, OnePlus के वाटर मार्क का कोई जरूरत नहीं है। साथ ही साथ यहाँ पर एक ऑप्शन है ग्रिड एंड गाइड्स करके, यहाँ पर से आप ग्रिड लाइंस को ऑन कर दो एंड जो लेबल का ऑप्शन है उसको भी आप ऑन कर दो। इससे आपके डिस्प्ले के ऊपर ग्रिड लाइंस एंड लेबल्स का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि आपके कॉम्पोजिशन में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। ऐसे फ्रेम को अगर सीधा करना है, कॉम्पोजिशन को बेटर बनाना है, तो इन ऑप्शंस को आप ऑन करके जरूर रखिए। फिर वीडियो सेटिंग्स के ऊपर आए तो वीडियो में ज्यादा कुछ सेटिंग्स नहीं है चेंज करने को। पहली चीज तो आप यहाँ पर सेटिंग के अंदर जाओ और नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखेगा हाई एफिशिएंसी वीडियो करके, जिसको कि आप ऑफ करके रखो। अब ये क्या करता है कि आपके जो वीडियो कोडेक है उसको चेंज कर देता है, जिससे कि आपका वीडियो फाइल साइज कम हो जाता है, कम स्पेस कैप्चर करता है आपके फोन में। साथ ही साथ आपका वीडियो का जो रिजोल्यूशन है वो भी कहीं ना कहीं कम हो जाता है और जो क्वालिटी आप अपने फोन से अचीव कर सकते हो वो आपको नहीं मिल पाता है। सो इसको आप ऑफ ही करके रखो। नेक्स्ट आपको मिलता है फोकस लॉक करके, इसको आप ऑन कर दो। ये बहुत ही यूजफुल फीचर है। इससे होता क्या है कि जब आप वीडियो कैप्चर कर रहे हो, किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर क्लिक करते हो, उसके ऊपर फोकस होता है, फिर आप अपने फोन को चाहे किसी भी तरफ मूव करो, आपका जो फोन है उसी सब्जेक्ट के ऊपर फोकस को लॉक करके रखेगा और कंटिन्यूअसली उस सब्जेक्ट को ट्रैक करेगा। बहुत ही ज्यादा यूजफुल फीचर है, जरूर से इसको ऑन करके रखना। नेक्स्ट वीडियो रिजोल्यूशन के ऊपर आए तो अगर आपका स्मार्टफोन OnePlus के हाई एंड डिवाइस है, लाइक OnePlus 10 या फिर 11 सीरीज का है, then video resolution को आप 4K में रख सकते हो, सारी कुछ चीजें परफेक्टली आपके फोन में काम कर जाएगा। बट अगर आपका डिवाइस बजट डिवाइस है, लाइक Nord series का कोई स्मार्टफोन है, तो वीडियो रिजोल्यूशन को आप 1080p में सेट करके रखिए, because 4K में क्या होता है कि जो वीडियो स्टेबलाइजेशन है, फोकस शिफ्टिंग या फिर एक्सपोजर शिफ्टिंग जो की है वो स्मूथली नहीं होता है 4K में। 1080p में ये सारी चीजें स्मूथली काम करता है, तो 1080p में आपको कंपैरेटिवली बेटर वीडियो मिलता है 4K से। और हाँ, 1080p में अगर आप वीडियो शूट कर रहे हो तो मेक श्योर कि आपका जो FPS number है उसको आप 60 FPS में सेट करके रखिए। डिस्प्ले के ऊपर ऐसे नीचे की तरफ स्लाइड करेंगे तो आपको FPS number दिख जाएंगे। 60 FPS से होता क्या है कि आपका जो वीडियो है वो कहीं हद तक स्मूथ बनता है, कहीं हद तक स्टेबलाइज्ड बनता है, और फिर उन वीडियोस को आप एडिट करते वक्त स्लो मोशन इफेक्ट भी दे सकते हो। सो 60 FPS में शूट करिए, बेटर वीडियोस आपको मिलेंगे। कैमरे में जो नाइट मोड या फिर अल्ट्रा HD mode या फिर जो 64 मेगापिक्सल मोड आपको दिया जाता है ना, उनको अगर आप इस्तेमाल कर रहे हो तो मेक श्योर कि आपका जो फोन है उसको आप किसी Tripod के ऊपर माउंट कर दो या फिर किसी ऐसे जगह पर रख दो जहां पर आपका फोन बिल्कुल भी नहीं हिले, because in modes को इस्तेमाल करते हुए अगर आपका फोन हिल जाएगा तो फोटो आपका बहुत ही ज्यादा खराब आएगा। आप ये फोटो देखो, नाइट मोड में मैंने Tripod के ऊपर फोन को माउंट करते हुए शूट करे, बहुत ही खूबसूरत फोटो मेरे को मिले, और ये फोटो मैंने हाथ में पकड़ते हुए शूट करे।
सो लगभग यही सारी सेटिंग्स होते हैं एक OnePlus smartphone के कैमरे के अंदर। यहाँ पर एक और ऑप्शन है जो कि है प्रो मोड। इसके अंदर बहुत सारे सेटिंग्स है like ISO, shutter speed, Kelvin scale, focus. Focus तो आप लोगों को पता है, but ISO, shutter speed, Kelvin scale हो सकता है आप लोगों को पता नहीं होगा। तो अगर आप इन सारी चीजों को सीखना चाहते हो तो इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाना पड़ेगा। अगर आप लोगों को वीडियो चाहिए तो मेरे को कमेंट करके बताओ। अगर कुछ रिक्वेस्ट आता है then definitely इसके ऊपर वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना दूंगा। ऑलराइट, सो अभी आपके OnePlus smartphone का कैमरा प्रॉपरली सेटअप हो चुका है बेस्ट पॉसिबल क्वालिटी में फोटो वीडियो कैप्चर करने के लिए। नाउ अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल है तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हो। ये वीडियो अगर आपके हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव रहता है तो प्लीज एक लाइक करते हुए और शेयर करते हुए जाइएगा। बाकी आप चैनल को हमारे SUBSCRIBE कर सकते हो, इस तरीके की वीडियोज मैं आप लोगों के लिए रेगुलरली बनाता रहता हूँ। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।